जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबके आपके अपने YouTube channel self study Kundan Kumar में। आज बात करेंगे Bihar board Hindi class twelfth chapter four, जिसका नाम है अर्धनारीश्वर, जिसके लेखक है रामधारी सिंह दिनकर। और इस वीडियो में आप सबके लिए संपूर्ण हिंदी अर्थ समझाने वाले हैं, जिसे आप नोट्स भी कहते हैं। तो प्लीज आप इस वीडियो को शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बेहतरीन तरीके से समझाएंगे ताकि आपको अच्छे से अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। तो चलिए हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मेरे प्यारे बच्चों, ये जो चैप्टर फोर है जिसका नाम क्या है, अर्धनारीश्वर। और अर्धनारीश्वर का जो अर्थ होता है, अर्ध मतलब क्या होता है, आधा। क्या होता है प्यारे, आधा। और नारीश्वर का जो अर्थ होता है, इसमें नर और नारी दोनों होते हैं। क्या होते हैं, नर और नारी दोनों होते हैं। तो इसका अर्थ ये हुआ कि आधा नारी और आधा नर के बारे में इस चैप्टर में आपको बेहतरीन तरीका से बताया जाएगा। और जिसके लेखक कौन है, रामधारी सिंह दिनकर। और यह एक प्रकार का क्या है प्यारे, तीन निबंध है, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि रामधारी सिंह दिनकर ने जो लिखा है वह एक प्रकार का क्या है, तो निबंध है। या पूछा जा सकता है कि अर्धनारीश्वर एक प्रकार का क्या है, तो निबंध है। इस तरह से आपको बताना है। तो चलिए हम आप यहाँ से क्लास स्टार्ट करते हैं। अगर आपका भी सपना है कि बोर्ड एग्जाम में हम साढ़े चार सौ नंबर लाए, तो आपको सबसे पहले क्या करना होता है, नोट्स तैयार करना पड़ता है। उसके बाद आपको सब्जेक्टिव तैयार करना पड़ता है, फिर आपको ऑब्जेक्टिव तैयार करना पड़ता है, फिर आपको रिवीजन करना पड़ता है, तब आप बोर्ड एग्जाम में साढ़े चार सौ नंबर ला सकते हैं। तो इसी तरह से हम एक से लेकर तीन तक चैप्टर बता दिए हैं, नोट्स, सब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव। अगर आप देखना चाहते हैं तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां से क्लिक करके आप देख सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं टेलीग्राम। टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिए प्यारे, क्योंकि वहां पर जो है ना आपको Information वगैरह दिया जाता है, उसका भी लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं। अगर आप उसका टेस्ट देना चाहते हैं जो आज पढ़ रहे हैं, इसका अगर आप टेस्ट देना चाहते हैं या उसका PDF लेना चाहते हैं वो भी फ्री में, तो आपको क्या करना है, Google पे जाना है। Google पे जाके Search करना है Self Study Kundan Kumar. उसके बाद Online Test का ऑप्शन दिखाएगा। Online Test जहां पर दिखाई दे रहा होगा वहां पर क्लिक कीजिएगा। हिस्ट्री, ज्योग्राफी, हिंदी, इंग्लिश, जो भी आपका सब्जेक्ट होगा उन सभी सब्जेक्ट का आप टेस्ट फ्री में दे सकते हैं। अगर आप पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमें इस नंबर पे या इस नंबर पे कॉल करके ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको chapter wise note, subjective, objective, model paper, question bank A to Z आपको मिल जाएगा। तो आप हमें इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। ठीक है, अब चलिए हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। उससे पहले थोड़ा सा हम कलर चेंज कर लेते हैं। कलर क्या होना चाहिए, ये रहना चाहिए, ठीक है, क्या ये कलर ठीक होगा आपके लिए भी, राइट। अब देखिए, सबसे पहले समझना क्या है लेखक के बारे में। जो आप यहाँ पर स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये जो फोटो दिखाई दे रहा है ना, फोटो कौन है, ये आपके रामधारी सिंह दिनकर जी है। कौन है, रामधारी सिंह दिनकर है। तो याद रखिएगा, ये अगर आपको फोटो कहीं मिल जाए तो आप क्या कीजिएगा, श्रद्धांजलि जरूर दीजिएगा, मतलब कि प्रणाम वगैरह जरूर करना चाहिए, क्योंकि बड़े हैं, बुजुर्ग है और एक हम सब के लिए एक क्या कहें, कुछ निशानी छोड़ के गए हुए हैं एक क्या निबंध के माध्यम से, ठीक है। तो ये क्या है, रामधारी सिंह दिनकर है, जिनका जो जन्म है कब हुआ था, तो 23 सितंबर उन्नीस सौ आठ को हुआ था प्यारे। कब हुआ था, तो फटाफट कमेंट करते हुए बताइएगा कि रामधारी सिंह दिनकर जी का जन्म कब हुआ था, तो 1908 में हुआ था प्यारे। कब हुआ था, 1908 में हुआ था। सीधे डायरेक्ट डेट याद रखिएगा। और वहीं पर पूछा जाए कि निर्धन कब हुआ था, मतलब मृत्यु कब हुआ था प्यारे, तो 24 अप्रैल 1974 को हुआ था। और आपको पता है कि 1974 में जो है एक छात्र आंदोलन भी हुए थे। क्या हुए थे, छात्र आंदोलन के हुए थे। और एक और सबसे मोमेंट जो है प्राउड का मोमेंट ये है मेरे प्यारे बच्चों, जन्म स्थान जो है सिमरिया बेगूसराय बिहार के हैं। कहाँ के हैं, सिमरिया बेगूसराय बिहार के हैं। बिहार के बहुत बच्चे हैं यहाँ, तो स्पेशली बिहार के बच्चे ही हिंदी पढ़ रहे हैं। तो जो भी बच्चे बिहार से हैं एक बार लाइक कर दीजिएगा। क्या करेगा प्यारे, लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि बिहार के चैप्टर है और बिहार के वासी है तो बहुत ही खुशी होती है। वो भी कहाँ से, बेगूसराय से, बेगूसराय जिला, जो कि बहुत बच्चे इसमें हो गए बेगूसराय जिला से। तो प्लीज आज रामधारी सिंह दिनकर जो कि अपने बिहार से हैं, इनका तो इनके ऊपर आप तो लाइक जरूर बनता है। इनके माता पिता का नाम करें तो माता के जो नाम थे वो मनरूप देवी थी, और पिता का नाम क्या था, रवि सिंह, और पत्नी का नाम क्या था, श्यामवती देवी। आपके बोर्ड एग्जाम में कुछ पूछा या ना पूछे, ठीक है, कुछ पूछे या ना पूछे, लेकिन ये जरूर पूछ सकता है कि जो रामधारी सिंह दिनकर है, प्यारे क्या पूछ रहे हैं, रामधारी सिंह दिनकर कहाँ के रहने वाले थे, तो फटाफट कमेंट करके बताइए, बताइए तो फटाफट। चलिए बहुत अच्छी बात है, कमेंट आप सबका आ रहा है कि सर ये जो थे बिहार के थे, बिहार के कौन से राज्य जिला, तो ये बेगूसराय जिला के थे। कहाँ के थे, बेगूसराय जिला, जो कि बहुत ही अच्छा दबंग और जगह है, क्या बताया जाए। चलिए अब यहाँ तो आपने लेखक के बारे में जान लिया, ये जो रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कब हुआ था, इनके माता पिता, जन्म कहाँ हुआ था, ये सब तो जान लिए। अब उसके बारे में क्या जाना है, उसके जीवन के बारे में जाना है। और जीवन में क्या क्या जान सकते हैं, तो पढ़ाई कहाँ से किए हैं, क्या क्या वो कष्ट झेले हैं, क्या क्या नहीं किए हैं, इसके बारे में। तो सबसे पहले आप देखिए आगे लेखक के जीवन के बारे में, मतलब कि लेखक के जीवन में क्या क्या घटनाएं घटी है और वो क्या क्या रहे हैं, नहीं रहे, क्या क्या कैसे पढ़ाई किए हैं, इसके बाद बताएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले जो है शिक्षा है, क्या है पहले शिक्षा। अगर मान लीजिए सपोज that अगर हमें अपने पर लिखना होगा तो मेरा नाम कुंदन कुमार है, हम ये मेरा जन्म इस समय हुआ था, मृत्यु हुआ रहेगा तो ये डेट बता दिया जाएगा, और पिताजी का माता का नाम, जो वाइफ होती है उसके नाम, और ये सब जरूर लिखा जाता है। उसके बाद जो है शिक्षा लिखा जाएगा। शिक्षा मतलब कि हम कहाँ कहाँ से पढ़ाई किए हैं। जैसे हम अगर टेंथ कब किए थे तो उन्नीस सौ कुछ में किए होंगे, सॉरी दो हजार कुछ में किए होंगे, उन्नीस में कैसे कर सकते हैं, ठीक है। फिर इंटर कब किए थे और बीए कब कर रहे, तो ये सब बताया जाता है शिक्षा में, ठीक है। तो ये नहीं कि सर क्या लिख दिया है, तो जरूरी है, ठीक है।
तो प्रारंभिक शिक्षा गांव और उसके आसपास 1928 में मोकामा घाट रेलवे हाई स्कूल से हुआ था। मोकामा जो कि बहुत ही जगह फेमस अच्छा जगह है, यहाँ पर रेलवे स्टेशन है। क्या है मेरे ख्याल से मोकामा जो एक रेलवे स्टेशन है और बहुत ही फेमस जगह है, ये जगह कह सकते हैं। और मैट्रिक 1932 में पटना कॉलेज से बीए ऑनर्स इतिहास से किया है। बहुत बच्चे जो सोचते हैं कि हिस्ट्री ऑनर्स करके क्या कर सकते हैं, नहीं ऐसा नहीं। अगर हिस्ट्री लिए है तो ऐसा कोई जरूरी नहीं कि आप कुछ नहीं कर पाएंगे, हिस्ट्री लेने से ही बहुत चीज हो सकता है, राइट। तो बीए ऑनर्स क्या चीज से किए थे, तो इतिहास से किए थे, जो कि कह सकते हैं वीवीआई पॉइंट है और बहुत बार पूछा भी गया है, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं। ये तो समझ में आ गया ना कि अगर आपको पूछ लिया जाए कि रामधारी सिंह दिनकर, रामधारी सिंह दिनकर बीए किस विषय से किए थे, तो आपको इतिहास बताना है, जो कि वीवीआई पॉइंट यहाँ पे है, ठीक है। आगे पॉइंटों को देखते हैं। वृत्ति, वृत्ति में जैसे शिक्षक रहे हैं, क्या कार्य वगैरह जो किए होंगे उसके बारे में बताना है, ठीक है। देखिए प्रधानाचार्य, प्रधानाध्यापक, प्रधानाध्यापक एच आई स्कूल बरबीघा, यहाँ पर घबरा गए लेकिन कुछ कहिए, बरबीघा, सब रजिस्ट्रार, सब डायरेक्टर, जनसंपर्क विभाग बिहार विश्वविद्यालय में हिंदी के प्रोफेसर थे। मतलब कहा जा रहा है कि यहाँ पर जो है इन सभी जो बरबीघा पूछा जाता है या स्कूल, इन सब का जो स्कूल का नाम है, क्या है स्कूल का नाम है, जहां पर बिहार विश्वविद्यालय में हिंदी के प्रोफेसर थे। क्या किस चीज के थे, हिंदी के प्रोफेसर थे। आप सोचिए हिस्ट्री से क्या किए हैं, हिस्ट्री से ऑनर्स किए हैं और प्रोफेसर किसके हैं, हिंदी के हैं। बहुत ही आश्चर्य वाली बात हो रही है सर, हिस्ट्री तो ऑनर्स से कर रहे हैं अति से और प्रोफेसर हिंदी से कैसे हो सकते हैं? हो सकता है प्यारे, अगर आपके पास नॉलेज है तो जरूर हो सकते हैं, ठीक है। भागलपुर विश्वविद्यालय में उपकुलपति हिंदी सलाहकार के रूप में भी कार्य किया है। मतलब कहा नहीं जाता है कि आप किसी तरह के व्यक्ति को आप एडवाइस करते हैं या पढ़ाते हैं उपकुलपति के तरफ, ठीक है। तो आप हिंदी देखिए, ये थे किस चीज है, हिस्ट्री ऑनर्स कर रहे थे, लेकिन उसको मन किस चीज में था, हिंदी में था, क्योंकि हिंदी के प्रोफेसर भी थे और उप कुलपति भी थे, ठीक है। तो ये प्रश्न पूछेगा कि रामधारी सिंह दिनकर, रामधारी सिंह दिनकर बिहार के, बिहार के विश्वविद्यालय में क्या थे, तो ये हिंदी के प्रोफेसर थे, जो कि पूछ सकता है, ठीक है। साहित्यिक अभिरुचि, इंटरेस्ट मतलब कोई चीज में, तो 1925 में छात्र सहोदर में पहली कविता प्रकाशित किए, देश पटना, प्रकाश बेगूसराय, प्रतिमा कन्नौज में छात्र जीवन में अनेक रचनाएं प्रकाशित की। मतलब कहा जा रहा है कि उन्होंने जो रामधारी सिंह दिनकर जो है वो अपने छात्र जीवन में, जैसे युवा अवस्था कह सकते हैं, उस अवस्था में जो है ना वो कितना जो है रच पुस्तक जो है वो रच दिए हैं, या अनेक कविताएं कह सकते हैं, अनेक कहानियां कह सकते हैं, उन्होंने क्या किया है, प्रकाशित कर दिया है। जिसमें से 21 वर्ष की अवस्था में पहली कविता का नाम क्या है, प्रणभंग प्रकाशित किया, जो कि कह सकते हैं एम वी वी आई प्रश्न प्यारे, ठीक है। इसे जरूर आप अच्छे से नोट कर लीजिएगा। अगर आपको कमेंट करने का ऑप्शन दे रहा है तो कमेंट करिए, क्या कीजिए, कमेंट कीजिए, इससे क्या होगा कि आपको और मजा आएगा, ठीक है, और मजा आएगा। आगे देखते हैं।
आगे भी कृतियां हैं, जैसे कुछ कुछ नहीं होती कि हम ये लिखे हैं वो लिखे हैं। तो अब देखिए क्या करें कि प्रमुख काव्य कृतियां, प्रणभंग क्या है प्यारे, प्रणभंग सबसे पहले जो उन्नीस सौ उनतीस में क्या था, जो कि युवा अवस्था में कह सकते हैं, उस अवस्था में क्या था। फिर उसका जो रेणुका, क्या है रेणुका, जो कि 1935 में कहते हैं, हुंकार 1938 में, कुरुक्षेत्र जो है 1946 में, रेशमी रथी जो कि 1952 में, नील कुसुम 1954 में, उर्वशी 1961 में, परशुराम की प्रति प्रति प्रतिसरा प्रतिसरा उन्नीस सौ तिरसठ में, कोमलता और कवित्व, हारे को हरिनाम आदि। देखिए अब इसमें जो कौन कौन सा इंपॉर्टेंट है ये जरूरी है। देखिए सब लिखा तो सब है, लेकिन कोई कोई फेमस हो पाता है। देखिए अगर आपने देखा होगा तो फीलिंग तो सब आता है, लेकिन फेमस होता है। जैसे अकॉर्डिंग टू गद्दर, देखिए गद्दर जो है, गद्दर आया वन एक तरह से कर सकते हैं, और ये जो गद्दर टू आया, देखिए गद्दर टू दबंग मचा दिया, ठीक है। और इसमें जो है सन अपने बेटा के और बाप के प्रति बहुत ही अच्छा रिश्ता है, ठीक है, फादर एंड सन पे बहुत ही जबरदस्त फीलिंग है। हम खुद जाके हॉल में जाके देखे, मजा आ गया मुझे, कुछ भी कहिए। तो आप जब ये सब देखिए तो कोई कोई फीलिंग हिट हो पाता है। उसी तरह कविता है, कोई कोई कविता जो है फेमस हो पाता है, जिसमें से रेणुका बहुत ही फेमस थी, प्रणभंग भी था, रेशमी रथी और कुरुक्षेत्र, और हारे को हरिनाम तो कह सकते हैं एम भी वी आई है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि हारे को हरिनाम किसके द्वारा रचित है, तो आपको बताना है कि रामधारी सिंह दिनकर के द्वारा। हारे को हरिनाम किसके द्वारा रचित है प्यारे, तो क्या बताइएगा, रामधारी सिंह दिनकर। कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। अगले पॉइंट को देखते हैं, क्या करें कि प्रमुख गद्य कविताएं, गद्य कृतियां, तो मिट्टी के ओर अर्धनारीश्वर जो कि आज आप पढ़ रहे हैं, वो तो आज आपके पूछेगा नहीं, खैर उसमें संस्कृत के चार अध्याय, ये भी कह सकते हैं वीवीआई है। संस्कृत के चार अध्याय किसके द्वारा लिखा गया है, तो आपको बताना है कि रामधारी सिंह दिनकर। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि रामधारी सिंह दिनकर ने कौन सी कृतियां लिखी है, तो आप क्या बताइएगा, तो आपको ऑप्शन दे दिएगा, कोई भी दे देगा दो, दो तीन तीन, और जिसमें से संस्कृत के चार अध्याय ऑप्शन सी रहेगा राइट आंसर, तो आपको संस्कृत के चार अध्याय ही लगाना है, ठीक है। काव्य की भूमिका, what people, what people, शुद्ध कविता की खोज उन्नीस सौ छियासठ में दिनकर की डायरी, और यह शुद्ध कविता की खोज और जो सांस्कृतिक सांस्कृतिक, ठीक है, तो ये सब जरूर आप याद कर लीजिएगा बहुत ही अच्छे तरह से, ठीक है, संस्कृत के चार अध्याय। अब आगे देखते हैं, आगे आपके सामने क्या कह रहा है। अब यहाँ पर देखिए पुरस्कार एवं सम्मान, देखिए अगर आप अच्छा कार्य करिएगा तो क्या करेगा आपको कोई ना कोई, जैसे मान लीजिए अगर कोई गद्दर टू ही देख लीजिए, गद्दर टू ही आज रिलीज हुआ है और वो फेमस हो जाएगा, तो क्या होगा, उसे सम्मान दिया जाएगा फिल्म फेयर द्वारा, ठीक है, फिल्म फेयर द्वारा दिया जाता है। उसी तरह जो है ये सरकार के द्वारा उसे सम्मान दिया गया होगा कि अगर उसका जो कोई कविता जो है फेमस हो गया होगा तो। तो इसमें जो सबसे पहले जो फेमस है वो संस्कृत के चार अध्याय, जो कि सबसे ज्यादा फेमस है। क्या है संस्कृत, यहाँ पर संस्कृति नहीं होगा पहले संस्कृत के चार अध्याय होगा, ठीक है। पर साहित्य अकादमी एवं उर्वशी पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार राज्यसभा के संसद पदभूषण एवं कई अलंकारों से सम्मानित राष्ट्रपति के रूप में सम, समापन है, ठीक है, संपादन किया गया था। यहाँ पर कुछ कुछ मिस्टेक लिखा हुआ है, राइट। तो अब देखिए क्या कहा जा रहा है यहाँ पर। यहाँ पर देखिएगा, सबसे पहले अगर पूछ लिया जाए कि संस्कृत के चार अध्याय पर कौन सा पुरस्कार मिला था, क्या आ रहा है, संस्कृत के चार अध्याय पर कौन सा पुरस्कार मिला था प्यारे, तो ये मिला था साहित्य अकादमी पुरस्कार। कौन सा? साहित्य अकादमी पुरस्कार, जो कि वीवीआई पॉइंट है, जरूर इसे आप नोट कर लीजिएगा, जब हम आपको ऑब्जेक्टिव पढ़ाएंगे तो उस समय ये सब आने वाला है, ठीक है। और सेकंड में जो है उर्वशी, क्या है प्यारे, उर्वशी, जो कि क्या है, भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार है, जो कि सबसे अच्छा ज्ञानपीठ मतलब कि पुरस्कार होता है। क्या होता है, सबसे अच्छा पुरस्कार होता है। और कभी कभी पूछता है, चलिए अब आगे देखते हैं। यहाँ पर जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है प्यारे, एक और पूछा जाएगा कि दिनकर छायावादोत्तर युग के प्रमुख कवि थे। कभी कभी पूछा जाता है कि दिनकर जी जो है वो किस युग के थे, दिनकर जी किस युग के थे, तो रामधारी सिंह दिनकर किस युग के थे, तो छायावादोत्तर युग के, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कर सकते हैं ये पॉइंट, ठीक है। कोई कोई भारतेंदु युग के भी रहते हैं, कोई छायावादोत्तर युग के भी रहते हैं, जो कि हम आपको पढ़ाए हुए हैं पहले वीडियो में, ठीक है, राइट। अब देखिए यहाँ पर जो आपके स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, अगर आप अगर अच्छे से देखिएगा प्यारे, तो हम आपको बताए हुए थे क्या, अर्ध नारीश्वर, ठीक है, अर्धनारीश्वर ऐसे होगा, अर्ध नारीश्वर, ठीक है, ऐसे होगा, ठीक है। अर्धनारीश्वर मतलब अर्ध मतलब क्या होता है, आधा। तो देखिए आधा दिखाई दे रहा, आधा, इधर हम नर लेते हैं, और नारीश्वर का जो अर्थ होता है प्यारे, नर और नारी होता है। क्या होता है, नर और नारी। तो इधर हम नारी ले लेते हैं, राइट, तो सॉरी इधर ही नर ले लेते हैं और इधर नारी ले लेते हैं। तो अगर आप देख पा रहे हैं बढ़िया से स्क्रीन पे, तो थोड़ा सा हम जूम कर देते हैं, ठीक है, और बढ़िया से जूम कर दिए हैं। अब आप बढ़िया से देखिएगा तो इधर एक साइड जो है आपको क्या दिखाई दे रहा है, माँ जो है क्या है, ये आपके पार्वती माँ है, ठीक है, और इधर जो है शंकर जी है, भोले शंकर नाथ, और इधर जो है क्या है, नंदी है कह सकते हैं, और इधर जो है, इधर जो है शेर है। इधर अगर अवतार ले लिया है तो दुर्गा का भी ले सकता है, और इधर तो भोलेनाथ तो है ही है, क्या तीन लोग के। तो यहाँ पर जो अब यहाँ पर जो सिखाया क्या जा रहा है कि अर्धनारीश्वर में जो गुण होता है और आधा नर का होता है और आधा नारी का होता है। तो ये कंफ्यूजन हटा दीजिएगा कि आज के बाद आपको ये ना समझ में आए कि नर और नारी का अर्थ क्या होता है प्यारे, ठीक है। तो आज का क्लास में आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए आगे चले, आगे चलते हैं। अब यहाँ पर देखते हैं कुछ अर्धनारीश्वर का सारांश, इसी से आपका जो है सब्जेक्टिव बनता है प्यारे। लेकिन अगर आप चाहें तो अच्छे से याद करके अपने कॉपी में नोट करके आप बेहतरीन तरीके से समझ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम कर लेते हैं कलर रेड, बेस्ट रहेगा, राइट। और वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज आप सबसे ये रिक्वेस्ट है कि प्लीज लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों को एक बार जम के शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप चाहे तो चैनल को सब्सक्राइब जो लाल रंग का दिख रहा होगा उसे आप कर सकते हैं, ठीक है।
अब चलिए हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। एक जो पॉइंट बना हुआ है कि अर्धनारीश्वर का सारांश। तो अर्धनारीश्वर निबंध के रचयिता रामधारी सिंह दिनकर है। अब बताइएगा रामधारी सिंह दिनकर, रामधारी सिंह दिनकर ने क्या लिखा है? रामधारी सिंह दिनकर ने क्या लिखा है प्यारे? तो अर्धनारीश्वर। क्या लिखे हैं? अर्धनारीश्वर। और आपसे हम प्रश्न पूछते हैं कि अर्धनारीश्वर क्या है, बताइए तो फटाफट कि अर्धनारीश्वर क्या है? तो निबंध है। बिल्कुल बहुत अच्छी बात है। जिन्होंने शंकर और पार्वती का कल्पित रूप के बारे में बताया है। इसमें क्या किया गया है? शंकर जी जैसे भोलेनाथ कह सकते हैं और पार्वती जी, दोनों के बारे में क्या बताया है? कल्पित रूप, जिसमें आधा नर और आधा नारी के बारे में बताया है। रामधारी सिंह दिनकर बताते हैं कि आधा अंग पुरुष का, आधा अंग नारी का होता है। एक ही मूर्ति के दो आंख होती है, एक रसमयी और दूसरी विकराल है। मतलब कहा जा रहा है कि एक आंख जो होता है उसमें बहुत ही अच्छा सुंदरता होती है। देखिएगा अगर गर्ल का जो होता है तो उसका जो आंख, सॉरी आंख होता है वो बहुत ही रसमयी होती है। रस मतलब रसमलाई जैसा ही कह सकते हैं, वो होता है, ठीक है। और एक होता है विकराल, विकराल समझते एकदम चंडाल जैसा, एकदम गुस्सेला, वो होता है पुरुष में, जो कि रहना भी चाहिए। क्या है? रहना भी चाहिए, ठीक है। ये हो गया। तो यहां तक तो आपको समझ में आ गया ना। एक मूर्ति में दो भुजाएं, एक त्रिशूल उठाए और दूसरी चूड़िया होती है। मतलब कहा जा रहा है कि एक हाथ में, सॉरी एक ही मूर्ति में क्या है, दो गो भुजाएं हैं। मतलब कि कह सकते हैं एक हाथ इधर से एक हाथ इधर से, एक हाथ में त्रिशूल है जो कि आपको पता है कौन उठाए हुए हैं, तो एक हाथ में जो है आपके शंकर जी है और दूसरे हाथ में चूड़िया जो कि पार्वती जी के आपने देखा होगा फोटो में। तो पहले ही हम आपको फोटो दिखा दिए हैं। दूसरा आप जो आगे पॉइंट में क्या कह रहा है प्यारे कि रामधारी सिंह दिनकर कहते हैं कि नर नारी पूर्ण रूप से समान है। मतलब सही कहा जा रहा है। अगर उसे देखा जाए तो नर और नारी, नर और नारी जो है प्यारे आज के जमाना में या आने वाले समय में भी क्या होना चाहिए, और पुराने जमाने में जैसे कह सकते हैं सबसे पुराना, ये बीच वाला नहीं बोले, प्राचीन काल से भी थोड़ा सा पीछे, तो वहां पर जो है वो कह सकते हैं नवपाषाण काल में उस समय क्या था, दोनों के दोनों समान थे और उनमें से एक के गुण दूसरे के दोष नहीं हो सकते। बिल्कुल, अगर लड़की जो है बर्तन मांजती है और खाना बनाती है और लड़का भी खाना बनाता है और बर्तन मांजता है तो ये दोष नहीं हो सकता है, बल्कि वो, लेकिन वर्तमान में यह गुण देखने को नहीं मिलता है। और आज देखिएगा जो लड़का सिर्फ पढ़ाई करता हो उसको छोड़कर, इसको छोड़कर, और जो काम करता है वो अपनी पत्नी के साथ नहीं रहता है वो, तो वो देखिएगा कभी भी बर्तन, मतलब कि पत्नी के साथ जो भी लड़का रहता है, वो घर के कोई भी रहता है, वो जल्दी बर्तन नहीं धोता है। क्या कहता है? नहीं धोता है। क्या होता है उसे, क्या कहता है कि शर्मिंदगी फील होता है, ये होता है, ये फलना चिलना, राइट।
समझ गए, यहां तक तो आपको समझ में आ गया। आगे के प्रश्न को देखते हैं और आगे पॉइंटों को समझते हैं। नर और नारी के गुणों के बीच बहुत बड़ा विभाजन हो गया। मतलब अब चाहता है कि नर अलग रहे और नारी अलग रहे, दोनों के बीच में बहुत ही आकाश पाताल का फर्क हो जाए, फर्क हो जाए, ठीक है। इस रेखा को पार करने में भय लगता है। नहीं कहते हैं कि घर से बाहर नहीं निकलना है लड़की, तो कौन इसको रोका है, तो लड़का ही, नारी ही रोका होगा, अपने मन से रोकी है, राइट। आदि मानव और आदि मानव में नर और नारी थोड़ा सा भी भेदभाव नहीं था। मतलब कहा जा रहा है कि अभी जैसे ना बताया कि नव पाषाण काल में कह सकते हैं या पूरा पाषाण काल में, वो जो पुराने पुराने जो थे, जब वस्त्र का भी पूरा ध्यान नहीं था बढ़िया से, उस समय जो आखेट वगैरह करते थे, उस समय नर और नारी में कोई फर्क नहीं था। क्या है, नर में नर और नर, नारी में कोई फर्क नहीं था। लेकिन वही देखिए प्राचीन काल में, फिर मध्य काल में, उसके आधुनिक काल में, इसमें क्या कहा जा रहा है, नर और नारी में सबसे ज्यादा भेदभाव किया जा रहा है। क्या किया जाता है, भेदभाव किया जाता है। दोनों मिलकर आखेट करते हैं। जब प्राचीन काल जिसे कह सकते हैं ना पाषाण काल में, दोनों के दोनों मिलकर ये पकड़ो करो मारो दम, जैसे कुछ भी हो गया उसको मारते थे दोनों मिलकर, दोनों में कोई फर्क नहीं बुझाता था। दोनों में से कोई भी दूसरों पर निर्भर नहीं रहते थे, एक दूसरे पर निर्भर नहीं रहते थे कि हाँ अगर लड़का कमा के देगा तभी लड़की खाएगी या लड़की कमा के देगा तभी लड़का खाएगा। लेकिन ये खैर तो ये तो कभी हुआ नहीं अभी तक कि लड़का लड़का बैठ के खाए, ठीक है, खैर वो तो नहीं होना चाहिए और नहीं होगा भी जल्दी, ठीक है, नहीं रहते थे। वह स्वयं पर निर्भर रहते थे। मतलब कि जो पुराने जैसे नवपाषाण काल कर सकते हैं, उसमें जो है वो क्या करते थे, वो अपने स्वयं पर डिपेंड रहते थे कि हाँ हमें कुछ करना है, कुछ खाना है तो हमें शिकार करना होगा, उस समय का था, ठीक है। वह स्वयं से कार्य करते थे, लेकिन आज न जाने नारी वह दूसरों पर निर्भर हो गई है। बिल्कुल जैसे मेरे सामने हो गया और आपके सामने हो गया, जो भी आप देखिएगा तो सब क्या होता है, वो नारी जो होता है वो आप पे डिपेंड रहता है। बिल्कुल सही बात है ना। चलिए आगे देखते हैं। बुद्ध, महावीर, कबीर, रविंद्रनाथ, जयशंकर प्रसाद तथा प्रेमचंद्र जैसे बड़े बड़े संतों ने नारी के संबंध में विचार विभिन्न बताए हैं। इसमें इससे दिनकर जी सहमत नहीं दिखते हैं। नर और नारी एक ही द्रव्य की ढली तो दो प्रतिमाएं हैं, ठीक है। <coughs> मतलब यहाँ पर ये जो पॉइंट बोला गया है क्या है, इसके बारे में समझिए। इसमें समझिएगा क्या कहा जा रहा है कि नर और नारी एक ही द्रव्य की ढली दो प्रतिमाएं हैं। अगर देखिएगा एक सिक्का होता है तो एक तरफ जो होता है भारत होता है, एक तरफ होता है पैसा। तो ये क्या है, एक ही द्रव्य है, एक ही चीज है, और एक ही तरफ क्या है, एक तरफ नर है तो एक तरफ नारी है, इसे सहमत नहीं है कौन, तो ये जो हमारे दिनकर जी है, ठीक है। लेकिन कह सकते हैं कि आने वाले समय में, आने वाले समय में या कहिए तो दो तीन साल के बाद ही देखिएगा।
तो बाहर में क्या होता है, गर्ल सब जो है अपने आप खुद पे डिपेंड हो रही है। क्या कर रही है वो, पढ़ाई लिखाई करके अच्छा खासा नौकरी ले रही है और वो क्या कर रही है, जॉब लेकर खुद पे डिपेंड हो रही है, ना कि पति पे। समझ रहे हैं ना बात को? तो आप भी ऐसा कार्य कीजिए कि आप भी किसी पे डिपेंड ना हो पाए और आने वाले समय में आप बेहतरीन से बेहतरीन कर सके। तो आज का क्लास यहीं पर समाप्त होता है प्यारे। मुझे पूरा विश्वास है कि क्लास आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर आप पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमें इस नंबर पे या इस नंबर पे कॉल करके ज्वाइन कर सकते हैं। फिलहाल आपको जो है हम आपको टेस्ट देने का ऑप्शन बता देते हैं कि आप टेस्ट कैसे दे सकते हैं। तो सिंपली आपको क्या करना है प्यारे, Google पे आना है। क्या करना है, ये जो आप Google देख रहे हैं प्यारे, Google पे आना है और यहाँ पे Search करना है Self Study, जो आपके यूट्यूब चैनल का नाम है। थोड़ा सा अच्छे से याद कर लीजिएगा प्यारे, ठीक है। उसके बाद आपको देखिएगा फर्स्ट लिंक दिखाई दे रहा होगा, उसके बाद सेकेंड लिंक में Online Test का ऑप्शन दिखाएगा, तो Online Test के ऑप्शन वाले पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद क्या कीजिएगा प्यारे, जब आपको खुल रहा है तो देखिए class 12th बोर्ड परीक्षा 2024 हिस्ट्री का हो गया, आपको हम हिंदी का ही दिखाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा आपके सामने नीचे आइएगा जहां तक हो सके आप यहाँ देखिए board Bihar board Hindi class 12वीं चैप्टर 2, उसने कहा था Online Test, तो ऑनलाइन इस पे क्लिक करना है, ठीक है। इस पे क्लिक किए, इसके बाद देखिए कितने बच्चों ने दिया है, तो दो सौ सड़सठ, मतलब कि अढ़ाई सौ बच्चों ने टेस्ट दिया है। उसके बाद आपको स्टार्ट करना है, अपना नाम डालना है, जैसे हम फू डाल दिए। उसके बाद आगे जो भी आपको कहा जाता है कि उसने कहा था किस वर्ष की रचना है, तो उन्नीस सौ पंद्रह के, आपको सही आंसर का ऑप्शन बता देगा। फिर नेक्स्ट क्लिक करते रहिएगा। मतलब कि इसी तरह आप क्या कर सकते हैं, सारा सब्जेक्ट का टेस्ट फ्री में दे सकते हैं, वो भी बिना किसी पैसा का। तो प्लीज एक बार जाके जरूर Search कीजिएगा Google पे, क्या Search करना है, Self Study Kundan Kumar. कैसा लगा क्लास स्पेशली कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, अभी के लिए बाय बाय, जय हिंद जय भारत।